Good morning, welcome to MPS motivators. आज हम फिर हाजिर हैं स्टेट 2024 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें जनरल स्टडीज़ से रिलेटेड कुछ Reasoning के क्वेश्चन के साथ। तो उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं Reasoning के, उस क्वेश्चन के साथ आज हम फिर हाजिर हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन है, यदि पुलिस को शिक्षक कहा जाए, शिक्षक को राजनीतिज्ञ कहा जाए, राजनीतिज्ञ को डॉक्टर, डॉक्टर को वकील तथा वकील को सर्जन कहा जाए तो बच्चे को कौन पढ़ाएगा? ठीक है, तो इसमें बताया है कि पुलिस को शिक्षक कहा गया है और शिक्षक को राजनीतिज्ञ और राजनीतिज्ञ को डॉक्टर, डॉक्टर को वकील, वकील को सर्जन कहा गया है। तो बच्चे को टीचर पढ़ाते हैं, ये सभी लोग जानते हैं, लेकिन यहाँ टीचर को क्या कहा गया है वो इसका आंसर होगा। तो देखेंगे यहाँ हम, पुलिस को शिक्षक कहा गया है और शिक्षक को राजनीतिज्ञ कहा गया है। शिक्षक ही बच्चे को पढ़ाएंगे और शिक्षक को यहाँ राजनीतिज्ञ से डिनोट किया है, तो इसीलिए इसका आंसर राजनीतिज्ञ हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर ए में है यही इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन। किसी भाषा में P A T A N A को राम इज गुड लिखा जाए तो उसी कूट में मोहन का अर्थ क्या होगा? देखेंगे यहाँ हम कि राम इज गुड को P A T A N A मतलब राम का पी ए और इज का टी ए और गुड का एन ए दिया हुआ है, और मोहन के लिए कोई यहाँ अलग से कूट नहीं दिया गया है। तो इस ऑप्शन में देखेंगे हम कि पी ए भी दिया हुआ है, टी ए भी दिया हुआ है, एन ए भी दिया हुआ और बच गया के ए, तो के ए ही इसका सही आंसर हो जाएगा, जो मोहन के लिए उसका अर्थ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नीचे दिए गए वेन आरेखों में कौन सा वेन आरेख नारी, माँ एवं डॉक्टर के बीच संबंध को दिखाता है? देखेंगे सबसे पहले हम नारी, माँ और डॉक्टर। ठीक है, तो नारी महिला जो होती है तो सभी माँ महिला होती है। ठीक है, तो नारी के अंदर माँ आ जाएगी। ठीक है, नारी के अंदर माँ, जितनी भी मदर होती है सारी वो स्त्री होती है, नारी होती है, महिला होती है। तो ये इसके लिए तो वेन आरेख ऐसा हो जाएगा। अब बोल रहा है डॉक्टर, तो सभी महिला जो है डॉक्टर नहीं होगी या सभी माँ डॉक्टर नहीं होगी, कुछ माँ और कुछ नारी जो है वो डॉक्टर हो सकती है। तो इस टाइप का वेन डायग्राम इसके लिए होगा, मतलब कि कुछ माँ या कुछ नारी जो है वो डॉक्टर होगी, पूरी नहीं होगी। पूरी अगर करेंगे तो ये सही नहीं होगा। तो इसके लिए ऐसा Venn diagram option number A में है, या इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन।
निमोनिया इज टू फेफड़ा प्रोपोर्शन टू मोतियाबिंद इज टू व्हाट. इसमें व्हाट का मान निकालना है तो देखेंगे हम, निमोनिया बीमारी जो है वो फेफड़ा से रिलेटेड होता है, तो मोतियाबिंद किससे रिलेटेड होता है। ऑप्शन में कान, नाक, आंख और पैर है। तो देखेंगे हम कि मोतियाबिंद जो है वो आंख से रिलेटेड बीमारी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आँख। आँख इसका सही आंसर हो जाएगा, मोतियाबिंद आँख से रिलेटेड बीमारी है। अगला हमारा क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है, A B C D E F तथा जी एक गोल टेबल पर गोलाकार बैठे हुए ताश खेल रहे हैं। सी तथा ई का पड़ोसी डी नहीं है, बी और सी का पड़ोसी ए है, जी जो डी के बाईं ओर दूसरा है वह ई और एफ का पड़ोसी है। किस जोड़े में दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के तुरंत दाएं बैठा है? ठीक है, सबसे पहले जिस प्रकार ये सेंटेंस कहेगा उस प्रकार हम बैठा लेंगे। सबसे पहले गोल टेबल पे बैठा है तो गोल टेबल हमारा ऐसा हो गया। टोटल व्यक्ति सात है तो सात हम डॉट कर लेते हैं। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात डॉट हम कर लिए। ठीक है, अब हम जैसे जैसे क्वेश्चन बोल रहा है उस तरह से हम बैठाएंगे। पहला बोल रहा है कि सी तथा ई का पड़ोसी डी नहीं है, सी तथा ई का पड़ोसी डी नहीं है तो सी और ई के बगल में डी नहीं बैठेगा। अगर यहाँ हम सी और ई को रखते हैं और डी को हम कहीं भी रखें, यहाँ छोड़ के यहाँ छोड़ के इस तीनों के जगह कहीं भी रख सकते हैं, यहाँ भी डी रख सकते हैं, यहाँ भी डी रख सकते हैं, यहाँ भी डी रख सकते हैं। ठीक है, अब अगला हम पढ़ेंगे, बी और सी का पड़ोसी ए है, बी और सी का पड़ोसी ए है। यहाँ एक व्यक्ति बैठा हुआ है और बी और सी का पड़ोसी ए, तो ए यहाँ लिख देते हैं और यहाँ बी लिख देते हैं, तो बी और सी का पड़ोसी ए हो जाएगा, डी यहाँ नहीं बैठेगा। ठीक है, बी और सी का पड़ोसी ए हो गया। अब हम नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे, जी जो डी के बाईं ओर दूसरा है, जी जो डी के बाईं ओर दूसरा है, तो बाईं ओर इस तरफ होगा, तो बोल रहा है कि जी जो डी के बाईं ओर दूसरा है, तो बाईं ओर अगर हम डी को यहाँ बैठाएंगे तभी ना बाईं ओर दूसरा होगा, एक दो दूसरा यहाँ जी बैठ जाएगा। अगर यहाँ बैठाते हैं तो ये दूसरा यहाँ आ जाएगा, फिर ये दिक्कत हो जाएगा, यहाँ ई बैठेगा तभी ये इसका पड़ोसी नहीं होगा। इस तरह से हम देखेंगे तो यहाँ से हम डी को हटा देते हैं। अब यहाँ एक जगह बचा हुआ है और एफ भी बचा हुआ है, तो यहाँ देखेंगे लिखा हुआ है जी जो डी के बाईं ओर दूसरा है, जी डी के बाईं ओर दूसरा हो गया, वह ई और एफ का पड़ोसी है, ई और एफ का पड़ोसी हो जाएगा। जी जो है ई और एफ का पड़ोसी, एफ यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, ये लोग सारे लोग बैठ गए। अब क्वेश्चन कह रहा है कि किस जोड़े में दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठा है। ठीक है, दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के, जैसे जी और एफ अगर हम ऑप्शन से चलते हैं तो जी और एफ जो जो व्यक्ति है तो दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के ठीक दाईं ओर बैठा है, तो दूसरा व्यक्ति हो गया एफ, एफ यहाँ है और पहले व्यक्ति के ठीक दाईं ओर। तो ये पहला व्यक्ति हो गया और इसके दाईं ओर बैठा है, सेंटर की इधर बीच में मुंह करके बैठा हुआ है, फेस इधर की तरफ करके बैठा हुआ है, तो इसका दाएं इधर ही होगा ना, तो दूसरा व्यक्ति जो है पहले व्यक्ति के दाईं ओर बैठा है। ये इस सेंटेंस को फुलफिल कर रहा है ये ऑप्शन। देखेंगे हम बाकी ऑप्शन को भी चेक करेंगे। अब है ई और सी। ई और सी अब बोल रहा है दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के दाईं ओर, तो सी जो है वो दूसरा व्यक्ति हो गया और ई पहला व्यक्ति, तो इसका जो है फेस टेबल की ओर है तो इसका बाएं इधर हो जाएगा और दाहिना इधर हो जाएगा। तो पहले व्यक्ति के दाईं ओर सी नहीं बैठा हुआ है, बाईं ओर बैठा हुआ है, तो इस सेंटेंस को ये वाला ऑप्शन फुलफिल नहीं कर रहा है। इस तरह हम सभी ऑप्शन को देखेंगे तो सारे जो दूसरा व्यक्ति है वो बाईं ओर बैठा हुआ है और इसका एक यही ऑप्शन जो है वो दाईं ओर बैठा हुआ है, तो यही आंसर इसका सही हो जाएगा। मिलते हैं हम अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Reasoning के क्लास के साथ, नए नए टॉपिक के साथ। तब तक आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल MPS motivators को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।